Hi everyone, Java interviews में आपसे पूछ सकते हैं कि Java के अंदर Data Type की कैटेगरीज बताओ। इस केस के अंदर आप बताओगे कि दो टाइप की कैटेगरीज होती हैं, प्रिमिटिव एंड Non-primitive. उसके बाद आपसे पूछ सकते हैं कि Primitive Data Types कौन सी होती है और Non-primitive Data Types कौन सी होती हैं। Primitive Data Type उनको बोलते हैं जो Java के अंदर बिल्ट इन होती हैं, जैसे कि byte, short, integer, long, float, ये सारी की सारी। और Non-primitive वो होती है जिनको यूजर खुद क्रिएट करता है, जैसे कि String, एरे, Classes. आप बोलोगे String और एरे ये सब तो पहले से होती है ना Java के अंदर। देखो एरे और String और ये Classes होती है ना Java के अंदर होती हैं, बट इनके अंदर वैल्यूज बेसिकली यूजर खुद डालता है। जैसे कि एरे है, एरे किस टाइप का होगा, इंटीजर टाइप का होगा, float टाइप का होगा, कैसी उसके अंदर वैल्यूज रहेंगी वो खुद यूजर डिफाइन करता है, यूजर डिसाइड करता है। तो इसीलिए हम लोग इनको बोलते हैं Non-primitive Data Types, और जो हमारे पास पहले से बिल्ट इन होती हैं Data Types उनको बोलते हैं प्रिमिटिव। आई होप यहाँ से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। ऐसे और क्वेश्चन के लिए पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, पूरी प्लेलिस्ट देखना, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इंटरव्यूज के अंदर। Thank you so much. और प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना। Thanks guys.